नमस्कार आदाब, न्यूस क्लिक में आपका स्वागत है 17 जैन्वरी 2018 को देश भर के मजदूरों ने All India Strike का कॉल दिया है आज हमारे साथ A.R. सिंदू जी है जो की All India Federation of Armed Bari Workers and Helpers की General Secretary है वो हमसे बात करेंगे कि इस strike की क्या जरूरत है और मजदूरों की क्या मांगया है तो अगर हम जरूरत की बात करें wages यानि वेतन का परेशानी मजदूरों में बहुत समय से रहा है तो अभी क्या हालात है वेतन के यह जो 17 तारीक का हटाल है यह scheme workers का खटाल है जो Central Trade Union होने कोल किया है यह scheme worker माने जो देश में जो बुनियादी सेवाएं जो nutrition का और शिच्छा का और स्वास्ति का जो जैसे ICDS जो आगनवाडी का चलाते है NCHM है जो आशा वकस जो हेल्थ का सेवाएं देते है mid-day meal scheme है और child labor scheme है और अन्य सरकार की योजनाएं हैं जो केंदर सरकार याजी सरकारें चलाते है वो योजनाओं के तहट काम गरने वाले जो बुनियादी सेवाएं नीचे देने वाले scheme workers का खटाल है और उनका जो समस्याओं के बारे में बोलेंगे तो सबसे पहले है कि इनका तो worker का मानिता ही नहीं दिया जाता है तो इनको बोलते है कि ये volunteer है सोयम सेवी है और ये सोयम सेवी है तो भी तो सरकार में जो minister है एमपी है ये सारे भी तो सोयम सेवी है और owner area मिलते है लेकिन इनको इतना कम तक कि जो एक media mill worker है जो school में खाना पकाने वाले है तो उनको एक महीने में 1000 रुपया मातर दिया जाता है और ये आशा worker है उनको महीने में इतना कम होगा peace rate में है और ये महीने में कोई निश्चित मान दे भी नहीं है कि peace rate में है कि कभी 500-300 ऐसा भी कम पैसा मिलता है और ये आंगनवाडी worker है ये 42 साल से काम कर रहे है उनको के अंदर सरकार तो 3000 रुपया और आंगनवाडी हल पर है इनको 1500 रुपया महीनी दीते है तो ये आजकल के दोर में इसको तो कोई मान दे या तनखा बोलने में ही एक मजाख है तो इस में से कोई परिवार नहीं चल सकता है ये कोई एक इंसान भी जीवत नहीं रह सकता है और इनका काम भी तो है पूरा टाइम का काम है और अध्रिक्त काम भी दिया जाता है सारे डिपार्टमेंट का गाम आइसे लोगों से कर्वायता है तो यह जैसे कि आंगनवाडी वरकर से बायके डिपार्टमेंट का काम गराते हैं, जो स्कूल का जो कुक है, उनका तो वो अधर का प्यून का भी काम किया जाता है, यहां तक कि खर का काम भी करवाते है, चो टीचर्स या ऐसे लोग भी हैं, और यह ऐसा वरकिंग कंडिशन है और तनखा का नाम भी नहीं लेते हैं, और ना इनको कोई समाजिक सुरच्छा मिलता है, ना पेंशन या कोई अँछी सुरच्छा नहीं मिलता है, तो यह हमारा जो सालों का यह डिमान था कि इसनको यह मानिता दिया जाए वरकर का और नियूनतम वैतन और पेंशन दिया जा लेकिन कोई सरकार या तो UPS सरकार हो या अभी NDA सरकार हो यह मानने को तयार भी नहीं है, और बजट में जो कटा हुए है, स्कीम पें उतसे भी इसके काफी फरक पड़ा होगा, तो उसका क्या हाल रहा है, यह तो एकदम सही कहा है कि इसमें जो पर्टिकुलर्ली जो अभी जो मोधी सरकार आया है, मोधी सरकार ने जो सरकार के अंदर का यह बुनियादी सेवाएं जो देते हैं, उस पे जो खर्च है वो पूरा कम करने के लिए, वो इसको सबसीडी का नाम देते हैं, और सबसीडी कम करने के नाम बे यह योजनाओं का ही बंद करने का यह साजिश डिया है कि इस час बॉल सकते है कि यह किया जा रहा है और यह नीती आयोग ने भी यह प्रोपोसल डिया है कि इसको जो बहुत सारे योजणाओं को बंद करना चाहिए और इसके तहट उन्होंने जो सबसे पहले बजट में बहुत भारी कटोती किया है यह जो मुख्य योजनाएं हैं इसमें से तीन मुख्य योजनाएं हैं कि एक ICDS जो है छे साल तक के बच्चों को नूट्रिशन और प्री स्कूल का सर्विस देते हैं और माओं को गर्भवती क और दूद पिलाने वाओं लमाओं को भी नूट्रिशन देते हैं और मिड़े मिल का स्कीम है जो देश के 11 करोड बच्चों को खाना देते हैं और NHM के तहट में जो स्वास्तिका सेवाएं देते हैं इंक्लूडिंग मैटर्निटी बनिफिट तो यह जो सेवाओं के लिए ज जिसको मान दे कहा जाता है वो भी छेव साथ महीने तक नहीं मिलते हैं बहुत सारे जगा में और इसमें जो सेवाएं देते हैं खाने के लिए पैसा नहीं है तो खाना नहीं आता है और सबसे ज्यादा कुपोशन जहां है इसे राजियों में जैसे चतीस गड़ हो या जारक है नहीं है इसका बोलके इसका न्याय देते हुए इसमें प्राइवेट पार्टी इसको इनवल्ड करने का भी प्रयास किया जा रहा है तो इससे सरकार अपना जो मतलब बेसिक उनकी ड्यूटी है वो निभाती है लोगों की तरह पर अब जब यह एंजियो इतने आ जाते है और प्राइवेटाइजेशन इतना हो जाता है फिर उससे सरकार का काम कैसा एफेक्ट होगा इसमें जो है यह बेसिक सवाल यह है कि यह जो सरकार की जिमेदारी है और जो जनता का अपना हक है जो उनिवर्सल राइट है जारे जनता को जो मीनिमम सुविधा में मिलना लोग अपना जो है दया पे जो लोगों को भीक देने वाला जैसा हो जाता है तो यह बुनियादी यह है कि यह जो है यह जो अधिकार है और इसका जिमेदारी सरकार का है यह वहां पर फिक्स होना चाहिए और यह सरकार उसमें से बदल के अभी जो है यह बहुत पड़ा पै को सारे सबको यह बुन्यादी सेवाय उपलब्ट किया जाना चाहिए और यह इन्जियोस को यह भी नहीं यह अपना जेब से कोई पैसा खर्चा करके यह बी कर नहीं रहा है यह उल्टा सरकार का पैसा अपने जेब में डालके उनका सेवाएं कम करते हैं, आदे सेवाएं नीचे तक पहुंचते नहीं है, और ये एंजियोस भी जो है, ये छोटा मोटा एंजियोस नहीं है, ये बड़े कॉर्परेट्स का अपना एंजियोस है, जैसे अच्छे पात्रा है, नांधी फाउ अच्छा वरकर्स को, ऐसा भी काम किया जाता है, और वेदान्दा जैसा कंपनी भी कॉर्परेट कंपनी है, जो सरकार को अपना टैक्स नहीं देते है, और वो सरकार से इसमें एग्रिमेंट करके हम लोग को कुछ पैसा देंगे, ऐसा दिखा के, तो उसमें अपना गुट ब रहे हैं, और जहां आम जनता को कोई सेवा मिलते नहीं है, ठंग से, तो इसमें हमारा ये मांग है कि ये सबसे पहले कि ये जो सेवाएं हैं, उसके लिए आबंडन पूरा होना चाहिए, जहां क्वालिटी सर्वीस मिल जाए, और सबको मिल जाए, यूनिवर्सल सर्वीस सारे सोशल सेक्यूरिटी मिलना चाहिए, और उसके अलावा इसमें कोई तरह का नीजी करन मत चलना चाहिए, और वो भी नहीं, और लेटेस्ट ये है कि सरकार ये जो सेवाओं को बंद करके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांस्वर का बात कर रहा है, पैसा देंगे, उसके ना सवासाइसे अदेंगे, आपको पैसा जहरेमें डालेंगे, लेकिन ये भी इलावा है, ये आपका का नहीं होगा, तो कर्यका कम करने, एलगाने का पार्य हो लिए बंद करो तो या रिंगें, बंद करेंगे। करते हैं डूसरा है डारेक्ट बनेफिटोर के नाम पे किसको मिला है नहीं मिला है अभी बहुतेैनेटेय। तो यह स्तिधी है कि यह तो back doar से इसको बंद करने का पूरा प्रयास है तो इसका भी हमारा trade union पूरो विरोध कर रहा है और यह सारे मांगों को लेकि एक दिन का हड़ताल है एक दिन का हड़ताल और है और हड़ताल के साथ साथ में वो पूरे देश में अपना प्रदर्शन भी करेंगे कि अपना ताकत दिखाने के लिए और सरकार को मेमोरांडन देंगे और जो बज़ट आने वाला बज़ट की अंदर में यह मांगों के लिए काफी आपडन अगर न वरकस के लिए अलग सा भी अनिश्चित कालीन खड़ताल या फिर अनिश्चित कालीन पढ़ाव जेसा यहां किया है तो यह दो तीन दिन का किया है तो अनिश्चित कालीन पढ़ाव भी करने का भी सोच रहा है वो जो बजट के बाद में सेंटरल रेडियूनियंस पैट के तै झाल झाल